Royal Institute Udaipur में एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जेईटी 2024 का जो आज का एग्जाम हुआ है, इसकी क्या कट ऑफ रहने वाली है और किस तरीके से आपको गवर्नमेंट कॉलेज जो है कितने नंबर तक मिलने वाली है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले ऐसे बच्चे कुछ जरूर हो सकते हैं जिन्होंने पूरी साल बहुत अच्छे से मेहनत की थी, लेकिन उनका पेपर उनकी उम्मीद के अकॉर्डिंग नहीं गया और कहीं ना कहीं हो सकता है बच्चे निराश हो रहे हो। आपने कहाँ से तैयारी की, सेल्फ स्टडी की या कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया, वो एक बाद का कारण है, लेकिन हाल फिलहाल आपकी नज़रों में आपके नंबर कम आ रहे हैं। तो इस वीडियो के अंत में मैं डिस्कस करूंगा कि क्या कारण रह सकते हैं और इन फ्यूचर आपको क्या जो है करना चाहिए ताकि आप भी बिना निराश हुए इस दुनिया की दौड़ में शामिल हो सको। सबसे पहले अपन आते हैं कि आज का जो एग्जाम आपका हुआ है उसकी क्या कट ऑफ रहने के चांसेज है, क्योंकि ये कट ऑफ जो है एक्चुअल नहीं है। मैंने जो अभी तक एनालिसिस किया है और हमारी टीम से बातचीत की है उसके आधार पे मैं आपको ये कट ऑफ बताने जा रहा हूं। सबसे पहले किसी भी एग्जाम की कट ऑफ से पहले हम ये देखेंगे कि उस एग्जाम का जो क्वेश्चंस पूछे गए उनका क्या लेवल रहा। तो आज के पेपर में मैं एबीसी वाले बच्चों की बात कर रहा हूं, एग्रीकल्चर, बायोलॉजी, केमिस्ट्री। तो एग्रीकल्चर के अंदर भी टोटल 40 क्वेश्चन थे, बायो में भी 40 थे और केमिस्ट्री में भी 40 क्वेश्चन थे। अगर मैं बात करता हूं पेपर को तीन पार्ट में डिवाइड करूं कि भाई आ, सर एग्रीकल्चर के अंदर कितने ऐसे क्वेश्चन थे जो नॉर्मल थे, तो वो थे 20, बायोलॉजी में भी 20 और केमिस्ट्री में भी 20, 20 20 20। सर ऐसे कितने क्वेश्चन थे जो मॉडरेट थे, मतलब नॉर्मल थे, नॉर्मल बोले तो ये 20 क्वेश्चन तो वो थे जो एक एवरेज पढ़ने वाला बच्चा करके लाया। इससे अगले जो क्वेश्चन है वो ड्रॉपर बैच का बच्चा जिसने पूरी साल कंटिन्यूअसली लगातार मेहनत की है, आई बात समझ में, उसी बच्चे ने ये क्वेश्चन किए होंगे और उसी को ये मॉडरेट लगे होंगे कि हाँ ठीक है भाई किए जा सकते हैं। तीनों पेपर में लगभग लगभग पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन ऐसे थे। अब अगले पांच क्वेश्चन और बच गए, पांचों ही क्वेश्चन तीनों पेपर के अंदर टफ थे, या तो आउट ऑफ कोर्स थे या फिर ऐसे थे कि एक ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चे के अप्रोच के बाहर थे। हाँ हो सकता है कुछ ऐसे बच्चे जिनके 40 सही हो रहे हो, उनचालीस हो रहे हो, अड़तीस हो रहे हो, क्योंकि 35 होने के बाद में अगर बच्चे ने पांच अगले क्वेश्चन पे रिस्क लिए तो हो सकता है किसी का सही चला गया हो। बाकी मैं एक बात कर रहा हूं सामान्य एग्रीकल्चर के होशियार बच्चे की, इंटेलिजेंट बच्चे की, तीनों पेपर के अंदर ही मान के चलो कि वो पांच पांच क्वेश्चन तो नहीं कर पाया होगा, उसने पढ़ा भी होगा, एग्जाम का प्रेशर भी रहा होगा, सब कुछ अगर सिचुएशन की मैं बात करूं तो तीनों पेपर में अराउंड पांच के आसपास ऐसे क्वेश्चन थे जो कि एक बच्चा छोड़ सकता था या फिर उसके गलत हुए होंगे। तो कुल मिला के ये इस तरीके का आपका ओवरऑल पेपर था, ये आपका इजी था, ये मीडियम थे और ये टफ कह सकते हैं, आउट ऑफ कोर्स कह सकते हैं, आपके लेवल से हाई हो सकते हैं। अब सर बात करते हैं कट ऑफ की, तो तीन तरह की कट ऑफ की बात करेंगे हम यहाँ।
एक तो गवर्नमेंट कॉलेज की, दूसरी हम बात करेंगे कि ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज जो ठीक है, जैसे भीलवाड़ा इस तरीके की, तो और ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज की। चार नंबर पे हम, तीन नंबर पे हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी की, और सबसे लास्ट में बात करेंगे टॉप जो यूनिवर्सिटी है उसकी, जैसे UDAIPUR लगातार जो है पिछले पाँच से सात साल में आप उठा के देखोगे तो सबसे ज्यादा कट ऑफ UDAIPUR जो है महाराणा प्रताप यूनिवर्सिटी के अंदर आरसीए कॉलेज UDAIPUR है उसकी जाती है। तो टॉप यूनिवर्सिटी की, और लास्ट में हम बात भी कर लेंगे टॉपर की कि टॉपर लमसम कितना हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे कि सर इस पेपर को देखते हुए आप क्या कहोगे, पुरानी वाली सरकारी कॉलेज है वो कितने क्वेश्चन पे मिल जाएगी? तो जिस बच्चे के तीनों पेपर में काट पीट के ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन बच रहे हैं और उस बच्चे के टोटल क्वेश्चन हो गए सिक्सटी, और वो बच्चा सिक्सटी इंटू फोर करोगे तो जाएगा आपका कितने पे, आपका सिक्स टू फोर जीरो, दो सौ चालीस नंबर। जिस बच्चे के साठ क्वेश्चन बैठ रहे हैं, दो सौ चालीस नंबर आ रहे हैं जिस बच्चे के, वो बच्चा आपका कहाँ जाएगा? पूरे चांस है कि वो ओल्ड गवर्नमेंट जो कॉलेज है वहां तक चला जाए। अब ऐसा बच्चा जिसका कि सर मुझे तो कोई सी भी सरकारी मिल जाए, मैं यहाँ कट ऑफ की बात कर रहा हूँ जनरल ओबीसी कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनकी, अदर कैटेगरी के जो भी बच्चे हैं वो इनमें से एक एक दो दो क्वेश्चन अपनी कैटेगरी के हिसाब से कम कर ले, जैसे एमबीसी वाला एक दो क्वेश्चन कम कर ले, ऐसे ईडब्ल्यूएस वाला एक दो क्वेश्चन कम कर ले, एससी एसटी का कोई कैंडिडेट है तो एससी वाला तीन क्वेश्चन कम कर ले, एसटी वाला चार से पांच क्वेश्चन इनसे कम करेगा तो उसको कॉलेज मिल जाएगी। अब है कि सर मेरे को तो बस गवर्नमेंट कॉलेज का टैग लगाना है, मुझे खाली कॉलेज चाहिए, सरकारी होनी चाहिए। तो अगर किसी बच्चे के तीनों पेपर में काट पीट के एवरेज अगर 45 क्वेश्चन बैठ रहे हैं तो वो बच्चा आपका गवर्नमेंट जो कॉलेज है उनके अंदर एंट्री मार जाएगा। मेरे ख्याल से 45 नंबर पे आपको किसी न किसी सरकारी कॉलेज जो नहीं खुली है, जहां कोई बच्चे जाना नहीं चाहते क्योंकि वो वहां कोई सार्वजनिक भवन है उनके अंदर या कोई सरकारी स्कूल है उनके दो कमरों के अंदर वो चल रही है, बच्चा जाता है बैग रखता है और वापस उठा के भगता है वहां से, वहां एडमिशन लेना बच्चा पसंद नहीं करता, क्योंकि जो सपने बच्चा यूनिवर्सिटी के अंदर जाके देखता है कि मैं उस यूनिवर्सिटी में जाऊं जहां तगड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर हो, जहां पे प्रैक्टिकल की लैब हो, जहां पे स्टाफ हो, जहां पे रोज जाना पड़ता हो, ताकि बच्चे को डिग्री प्लस नॉलेज मिले, वो वाले सपना जो है चकनाचूर होते हैं या जाते, इसलिए यहाँ कोई जाना भी पसंद नहीं करता। फिर भी सीट के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो 45 क्वेश्चन के ऊपर मुझे लगता है बच्चे को सरकारी कॉलेज मिल जाएगी। अब है कि सर आप हमें ये बताओ कि जो टॉप यूनिवर्सिटीज है उनकी क्या कहानी रह सकती है। तो अपन अब आगे चलते हैं वापस ए बी सी। तो हम बात करेंगे पांचों यूनिवर्सिटी की, पांचों यूनिवर्सिटी की और उसके बाद में टॉप यूनिवर्सिटी की बात करेंगे। तो हम वापस जा रहे हैं चालीस चालीस क्वेश्चन लेके अपने पास में। और अब देखो बीस क्वेश्चन का अपन ने हिसाब कर लिया, अपन ने कितना कर लिया, आगे नीचे घटा के पंद्रह क्वेश्चन तक आगे। अब पांच पांच क्वेश्चन इनमें टफ थे, आई बात समझ में, तो निकाल दो पांच पांच, तो पीछे कितने बचे बेटा, पैंतीस प्लस पैंतीस प्लस पैंतीस। आ गई बात समझ में। यहां से सबसे पहले अपन टॉपर निकाल के लाएंगे। तो मेरे ख्याल से इन तीनों में अगर कोई बच्चे ने इतने क्वेश्चन किए हैं तो एक सौ पांच इंटू चार, चार सौ और बीस नंबर आए। यदि यदि वो काट पीट के एक सौ पांच क्वेश्चन सही करे तो, जो कि मान के चलो प्रैक्टिकल तौर पे पॉसिबल नहीं है, अगर हुआ है तो भी बहुत कम चांस लगते हैं मुझे ओवरऑल सब कुछ देखते हुए। तो मुझे लगता है यहाँ पे अगर वो बच्चा जो टॉपर है वो अगर पांच क्वेश्चन तक गलत कर देता है, चार से पांच क्वेश्चन यहाँ पे अगर वो गलत कर देता है तो टॉपर की जो, जो, जो रेंज है, अगर मान लो उसके चार क्वेश्चन गलत हो गए तो आप मान के चलो उसके कितने आएंगे, यहाँ से एक बार चार क्वेश्चन उसके कम कर लो तो चार कम करोगे तो ओवरऑल एक सौ पांच में से चार करोगे तो कितने हो गया, देखो एक सौ एक, एक सौ एक इंटू चार, तो नंबर हो गया आपके चार सौ और चार, और चार क्वेश्चन कम कर लो तो हो गया आपके चार सौ। तो लगभग बच्चे के नंबर टॉपर के चार सौ के आसपास या इससे पांच सात कम या पांच सात ज्यादा हो सकते हैं, जो कि मैंने अभी तक आइडिया लगाया है। लगभग इस तरीके की कट ऑफ टॉपर जो बच्चा है उसके आसपास जा सकती है, चार सौ बीस भी रह सकती है, मेरा ये मानना है। अब कि सर अपने यहाँ ROYAL INSTITUTE में कितनी जा रही है, तो जिस दिन ओएमआर आ जाएगी उसके बाद में बच्चों का रिजल्ट आ जाएगा, फिर बच्चों का अपन चेक करेंगे, उसके बाद में एक्चुअल में पता चलेगा कि ROYAL INSTITUTE में चार सौ बीस से ऊपर कितने आ रहे हैं, चार सौ बीस से कम आ रहे हैं, क्या फिर चार सौ के आसपास रह रहे हैं, वो बात करेंगे अपन बाद की। हाल फिलहाल अपन इस पेपर को एनालिसिस करने के बाद में जो मैंने आइडियाज लगाए हैं मेरे अनुभव के आधार पे कि क्या कुछ रह सकता है, तो वो गणित टॉपर की चार सौ से लेके चार सौ बीस के बीच में ही रहेगी। और एवरेज अगर अपन माने सब कुछ ठीक रहा तो चार सौ दस, और अगर उसको कम कर लोगे तो तीन सौ नब्बे प्लस, ये लगभग लगभग कट ऑफ टॉपर स्टूडेंट की रह सकती है। अब हम आगे चलते हैं, आगे चलेंगे तो कि सर ये तो बात टॉपर की होगी, तो टॉपर की बात होगी तो टॉपर को हमने कहां से निकाला, हर सब्जेक्ट से पैंतीस पैंतीस करके। इस बार एग्रीकल्चर का जो आपका पेपर था वो भी आपको केमिस्ट्री और बायोलॉजी के लगभग लगभग टक्कर का था या उनसे भी अच्छा था, इसलिए अपन तीनों को बैलेंस करके चल रहे हैं अभी हाल फ़िलहाल। केमिस्ट्री का पेपर भी बहुत अच्छा था, उसके अंदर आपने देखा होगा पी ब्लॉक के जो है क्वेश्चन आ गया था एक एक क्वेश्चन जो है आपका आ गया था इसके अंदर पी ब्लॉक के बाद में एक आएगा एफ़ ब्लॉक का क्वेश्चन आया था। इसके अलावा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड उसके तीन क्वेश्चन आ गए थे। तो जिस बच्चे ने सीयूटी की तैयारी की थी, वो बच्चा तो आराम से करके आ गया होगा, लेकिन एक सामान्य बच्चा जो है नहीं करके आया होगा। इसके अलावा दो तीन ऐसे क्वेश्चन थे जो केमिस्ट्री के अंदर, जो वास्तव में लॉजिकल थे और उसमें मतलब तीन से चार ऐसी स्टेज आ रही थी क्वेश्चन के अंदर, जहाँ कहीं ना कहीं बच्चा हो सकता है मात खा जाए। इसलिए इस कट ऑफ़ को अपन ओवरऑल तीनों पेपर को एक जैसे मानते हुए ही कंपेयर करते हुए चल रहे हैं। तो सबसे पहले अपन वापस जाएँगे ए बी सी तीनों सब्जेक्ट पे। पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमने निकाल दिया था कि भाई टॉपर के क्या रहेगा। अब टॉप यूनिवर्सिटी जो है उसके पास चलते हैं। तो अगर मैं बात करता हूँ टॉप यूनिवर्सिटी जो आरसी UDAIPUR है, इसकी वन वन फोर मतलब एक सौ चौदह इसके अंदर सीट है अलग अलग कैटेगरी वाइज है सब, लेकिन मैं एक बार जनरल ओबीसी के बच्चे को पकड़ता हूँ तो आप मान के चलो कि एवरेज सभी सब्जेक्ट में सात सात क्वेश्चन तो बच्चा कम करेगा ही करेगा, काट पीट के उसके कितने क्वेश्चन बैठेंगे, around twenty eight twenty eight plus twenty eight तो ये टोटल आप ऐड करोगे तो ये आपके हो गए eighty four eighty four into four करोगे तो आपके हो, ये टोटल गणित बैठेगी आपकी टोटल बैठेगी तीन सौ छत्तीस। तीन सौ छत्तीस नंबर जो है आपकी जो टॉप यूनिवर्सिटी है, टॉप कॉलेज है, उसके अंदर जनरल ओबीसी के बच्चे के जाने के पूरे पूरे चांसेज है। हो सकता है इसमें से चार पाँच क्वेश्चन, चार पाँच नंबर ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन मेरे ख्याल से इतने नंबर जो है उस बच्चे के पास में, मतलब इतने क्वेश्चन जो है उस बच्चे के साइड टॉपर्स के बैठ जाएँगे वन वन फोर स्टूडेंट के उनमें। हालाँकि अलग सबकी अलग अलग कैटेगरी भी रहेगी उसके अंदर, लेकिन जनरल ओबीसी के बच्चे के लिए थ्री थ्री सिक्स तक जा सकती है। ये अलग बात है कि टॉपर बच्चा नहीं कर पा रहा है, लेकिन ये एक ऐसा एरिया बच रहा है यहाँ पे जहाँ पे मतलब बच्चा मेरे ख्याल से इस है 330 350 के बीच में अच्छा खासा बच्चा मूव कर रहा होगा, उसके अकॉर्डिंग इतना बैठ सकता है। अब बात करते हैं अपन कि यूनिवर्सिटी, मतलब पाँच यूनिवर्सिटी है अपने पास, UDAIPUR, जोबनेर, बीकानेर, जोधपुर, कोटा। इन पाँचों यूनिवर्सिटी की अगर मैं बात करता हूँ तो UDAIPUR की अपन लिख के ले, निकाल के लेके आए हैं थ्री थ्री सिक्स। अपन टॉपर का निकाल के लेके आ गए हैं कि 400 से लगभग 10 नंबर ज्यादा या माइनस दस नंबर, 390 से लेके 410 के बीच में आपके टॉपर रहने के पूरे पूरे चांसेज हैं। आ गई बात समझ में? अब हमें चलते हैं कि जनरल की ये आ गई तो ये नीचे वाली जो यूनिवर्सिटी है ये कहाँ तक मिल सकती है, तो आप मान के चलो कि 25 plus twenty five plus twenty five A B C, तो आपके हो गए 75 इंटू फोर, ये आपके 300 नंबर जो है इसके ऊपर आपकी यूनिवर्सिटी की नॉर्मल सीट मिलने के पूरे पूरे चांसेज है। यूनिवर्सिटी में नॉर्मल प्लस पेमेंट दोनों सीट होगी, तो नॉर्मल सीट अगर मान लो 300 पे जाती है तो पेमेंट सीट आपकी लगभग 20 क्वेश्चन के डिफरेंस तक मिलने के पूरे चांस है। इसका मतलब है 20 से 25 तक का गैप रह सकता है। तो जो भी यूनिवर्सिटी की यहाँ से लेके यहाँ तक कट ऑफ जाएगी उसके अंदर जो है आपकी क्या कट, क्या गैप रह सकता है, 20 से लेके 25 नंबर का। जो UDAIPUR टॉपर है, UDAIPUR और आपकी जोबनेर है, उसके अंदर जो है गैप जो है और भी ज्यादा रह सकता है, लगभग 40 नंबर, 40 से 50 तक का भी गैप जो है रह सकता है पेमेंट शीट का। आई बात समझ में? तो जहां तक मेरे समझ में आया है ये पूरी गणित आपके समझ में आ गई होगी कि टॉपर जो बच्चा है वो 400 से प्लस 10 और माइनस 10 रह सकता है, 420 तक भी जा सकता है, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है यहाँ तक बच्चा मूव करेगा। दूसरा टॉप यूनिवर्सिटी है वो आपकी 336 नंबर के आसपास प्लस माइनस पाँच सात पाँच सात हो सकता है। इसके बाद में आगे चलेंगे हम यूनिवर्सिटी के लिए, जो कि आपके 300 नंबर तक नॉर्मल सीट आपको जो है मिलने के पूरे चांस है किसी न किसी यूनिवर्सिटी में। अब बात करते हैं हम लोग इसकी पेमेंट सीट यूनिवर्सिटी की, तो आप इनमें से मैक्सिमम 50 नंबर तक कम कर सकते हो ऊपर वाले से, या फिर मैंने नीचे जो लिया आपका 250 नंबर का, जो 300 नंबर लिया है उसको थोड़ा सा घटा सकते हो। पुरानी जितनी भी जो सरकारी कॉलेज आपकी वो 260 से 320 के बीच में आपके अराउंड लगभग मिल जाएगी। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं कि नॉर्मल सरकारी जो कॉलेज है आपकी वो आपकी 45 क्वेश्चन के ऊपर लगभग आप मान के चलो 45 इंटू चार, इसका मतलब 180 नंबर या इससे ऊपर किसी बच्चे के जनरल ओबीसी में आ रहा है तो किसी न किसी सरकारी कॉलेज में सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेज हैं। अब है ओबीसी जनरल की मैंने कट ऑफ के हिसाब से बता दिया, बाकी के लिए आपको जो क्वेश्चन का मैंने बताया गैप उसको देख के आप अपना चेक कर सकते हो। ये पूरी की पूरी जो कट ऑफ है मैंने मेरे स्तर पे बताई है, बाकी एक्चुअल पता आपका जो है आंसर की और जब फाइनल रिजल्ट आएगा तभी लगेगा बेटा। जब अलॉटमेंट लिस्ट निकलेगी फर्स्ट, तब हर, हर यूनिवर्सिटी की कॉलेज की कट ऑफ आएगी, उस टाइम अपन चेक करेंगे कि एक्चुअल में क्या स्थिति रह रही है। अब हम आगे जाएंगे, आगे जाके हम लोग ये देखने वाले हैं कि सर मेरा पेपर खराब हो गया, अब मैं क्या करूं, मैंने तो अच्छे से तैयारी की। तो सबसे पहले मैं हर बार बताता हूं आपको कि पेपर खराब होने के पीछे आप लिस्ट बनाओ वापस कि क्या कारण रहा। सबसे पहला कारण तो है कंटेंट, कि जो हमने course syllabus matter content register जो याद किया था उसमें से हमारे हिस्से में कितना पड़ा। अगर आप पढ़ के गए उसमें से कंटेंट नहीं बैठा तो आपकी गलती नहीं है, आपने कंटेंट कम पढ़ा है। दूसरा, आपने कंटेंट पढ़ लिया लेकिन जिन स्टाफ से, जिन गुरुजी से, जिन टीचर से आप पढ़े तो आपके अगर वहां कमी रहेगी इसको समझने में कि रजिस्टर में तो है लेकिन मैं कर नहीं पाया, इसका मतलब या तो समझने में आपके कमी रही, समझाया जिन्होंने भी, हो सकता है उतना बढ़िया आप जो है कैच नहीं कर पाए, आप नहीं कर पाए, ये भी एक कारण हो सकता है। तीसरा कारण यह हो सकता है आपकी प्रैक्टिस, कि आपको गुरुजी ने भी पढ़ाया और कंटेंट भी अच्छा था लेकिन आपने प्रैक्टिस नहीं की। प्रैक्टिस अगर आपने नहीं की तो कोई भी इस धरती पे पढ़ा दे आपका कुछ नहीं हो सकता। तो चौथा कारण हो सकता है कंटिन्यूटी, हो सकता है आपने जनवरी तक पढ़े, पढ़ाई की, हो सकता है आप दिवाली तक पढ़े, हो सकता है आप होली तक पढ़े, उसके बाद में आप लूज पड़ गए। हो सकता है आपने सीयूईटी के पेपर तक अच्छी तैयारी की, अगले जो है 10 दिन उसमें आपने ज्यादा ध्यान नहीं दिया तो आज के दिन आपका दिन जो है खराब हो सकता है क्योंकि आपके 10 दिन का गैप आ गया था।
या फिर और हो सकता है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस किसकी? जैसे कि मैं बच्चों को बोलता हूं कि यदि किसी भी एग्जाम में आपका रिजल्ट अच्छा रह रहा है, इसका मतलब आपने दो काम अच्छे से किए हैं, जिसमें मैं मानता हूं 50 परसेंट आपकी भूमिका आपकी मेहनत की है और 50 परसेंट भूमिका जो है how to attempt paper, आप पेपर कैसे अटेम्प्ट करते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। पेपर हाथ में आने के बाद में आपने वो पूरे हथियार आजमाए, जो कि अक्सर मैं आपको लाइव आके भी बताता हूं। मैंने आपको पहले ही कहा था जब मैं 30 तारीख को लाइव आया था कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। और जब मैं शुरू शुरू के मेरा 10 से 15 मिनट का वीडियो देखोगे तो मैंने क्लियर कट कहा था कि you have to prepare, आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा कि आप कोई सा भी पेपर पहले हाथ में ले लोगे तो, लेकिन जिसको आप सबसे ज्यादा पसंद करते हो, हो सकता है वही पेपर आपको ऊपर नीचे कर दे। तो वहां से गणित आपकी चालू हुई थी आज, और अंत में आपने जो ओएमआर सबमिट कराई तब तक आपकी स्थिति, मनोस्थिति क्या थी, उसके अकॉर्डिंग ही आपका जो है पेपर बैठा होगा। अगर आपने इसमें गड़बड़ कर दी तो भी आपका रिजल्ट बिगड़ा होगा, आपने मेहनत में कमी की होगी तो भी आपका रिजल्ट बिगड़ा होगा। इसके अलावा कंटेंट, स्टाफ, प्रैक्टिस, कहीं पर भी अगर आपकी गलती रही है तो डेफिनेटली आपका पेपर उतना अच्छा नहीं गया होगा। अब इसमें अपन ये देखेंगे कि सर अभी मेरा जो भी पेपर है वो हो गया है, अब मुझे क्या करना चाहिए आगे। तो आपके पास अलग अलग केस बनेंगे क्योंकि अलग अलग स्टूडेंट है। एक तो वो बच्चा है जो क्रैश कोर्स का, जिसने ट्वेल्थ इसी साल पास की है, और दूसरा बच्चा आपके बीच में वो भी है जिसने एक साल ड्रॉपर की ड्रॉप किया है, मतलब लॉन्ग ईयर किया है। ओ, ओ ये बच्चा है, ये क्या करेगा अब, ये बच्चा इसको क्या करना चाहिए। तो मुझे लगता है जिस बच्चे ने एक साल जहां कहीं पर भी तैयारी की है, तो एग्रीकल्चर में आजकल इतनी सीट हो गई है क्योंकि लगभग जितने बच्चे तैयारी करते हैं उतनी सीट लगभग अवेलेबल है। लगभग लगभग सब जगह से जो भी बच्चे लॉन्ग ईयर की तैयारी कर रहे हैं, मेरे ख्याल से उनका कट ऑफ 100% क्लियर हो रहा होगा। अगर किसी एक आधे का किसी कारणवश नहीं हो रहा है तो वो बच्चा सीयूटी में पक्का निकल जाएगा। तो लॉन्ग ईयर वाले बच्चे के शायद ज्यादा जो है ऐसा केस नहीं बन पा रहा होगा कि अब मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि उसको कुछ ना कुछ जरूर मिल रहा है। और अब उसके बाद में एक साल तैयारी कर ले, फिर कि मैं एक सौ एक साल और तैयारी कर लूं ताकि मेरे को और अच्छी मिल जाए, तो मुझे लगता है इस बच्चे को अब ज्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए क्योंकि इसने एक साल ऑलरेडी दे दिया है। और ऐसे बच्चे बहुत कम होंगे, चाहे कहीं से ही पढ़े हो, एग्रीकल्चर में सरकारी कॉलेज मिलना बड़ी बात नहीं है, अक्सर मिल जाती है। अब है कि सर जो बच्चा क्रैश कोर्स का है उस बच्चे को क्या करना चाहिए जिसने इस बार ट्वेल्थ की है, तो उसको अब ट्वेल्थ करने के बाद में बेटा आपको कॉलेज करना है। क्या करना है? कॉलेज करना है। अब कॉलेज अगर आप करना चाहते हो तो आपके पास दो ऑप्शन है, आप गवर्नमेंट कॉलेज से करोगे या फिर प्राइवेट कॉलेज से करोगे। अगर आप प्राइवेट कॉलेज से करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस बार दिक्कत आ रही है कई बच्चों के, पहले तो उन, उनकी उस डिग्री कोई मान्यता नहीं मिल रही कई जगह। अगर मान्यता मिल भी मिल भी गई तो गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट इन दोनों में बहुत ज्यादा फर्क है, इंफ्रा का फर्क है, इसके अलावा प्रैक्टिकल लैब का फर्क है, आगे की अगर मैं बात करूँ तो स्टाफ का फर्क है। चार नंबर जो इनका फर्क आ रहा है वो आ रहा है कंटिन्यूटी का मतलब वहाँ बच्चे को जाना पड़ता है। और पांचवा फ़ी का भी फ़र्क आ रहा है। फ़ीस जो है प्राइवेट कॉलेज के अंदर लगभग एक लाख के अराउंड फ़ीस लग रही है और गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर दस से लेके बीस हज़ार के बीच लग रही है। तो ऐसा बच्चा जो प्राइवेट से डिग्री ले, उस बच्चे को मुझे लगता है एग्रीकल्चर लाइन में आगे कंटिन्यू पढ़ाई नहीं करनी चाहिए। मेरा मानना है हालाँकि मैं कोई प्राइवेट कॉलेज का विरोध नहीं कर रहा, लेकिन जितने भी बच्चे जो पढ़ लिख के और बाहर निकले, वो कहीं ना कहीं अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, क्योंकि न तो उनको कहीं कोई जॉब मिल रहा है प्राइवेट अच्छे से, ना गवर्नमेंट मिल रहा है, क्योंकि वो ये सब चीजें वहाँ फॉलो नहीं कर पाए या वहाँ सीख नहीं पाए। इसलिए प्राइवेट के लिए तो मैं बिल्कुल ही आपके रास्ते बंद कर रहा हूँ, इसके आप, इसके लिए आपको नहीं जाना चाहिए। दूसरा ऑप्शन है कि सर हम प्राइवेट में जाएँगे और तो एक साल जल्दी भी हो जाएगी और हमारे कहीं ना कहीं जो है एक साल के पैसे बच जाएँगे एक साल तैयारी करने के। तो पैसों का ऐसा है बेटा, एक साल अगर कहीं पर भी तैयारी करते हो तो ऑनलाइन पढ़ोगे तो दस हजार का खर्चा है और ऑफलाइन अगर आप पढ़ते हो लगभग कहीं पर भी तैयारी करोगे तो आप मान के चलोगे अगर आपके 80 परसेंट सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर आए हैं, 80 परसेंट से अगर आपके ऊपर आए हैं तो लगभग चालीस हजार रुपए के आसपास आपको जो है कोचिंग की फी देनी होगी। इसके अलावा जहाँ कहीं पर भी तैयारी करो, हो सकता है कहीं जगह इससे कम हो, हो सकता है कहीं जगह इससे ज्यादा हो, लेकिन एवरेज बात कर रहा हूँ। चालीस हजार रुपये आपकी पढ़ाई का खर्चा होगा साल भर। और अगर आप खाना और रहना भी करोगे, बाहर जाके निकलोगे, तो ये मान के चलो कि लगभग छह से सात हजार रुपये पर मंथ आपके खाने का खर्चा आएगा। लगभग आप दस महीने अगर तैयारी करते हो तो आप मान के चलो साठ हजार रुपये अराउंड साठ से सत्तर हजार रुपये ये खर्चा हो गया और आपके चालीस हजार रुपये के आसपास ये खर्चा हो गया, तो ये एक लाख दस हजार रुपये के आसपास आपकी गणित एक लाख से एक लाख दस हजार रुपये के आसपास तक पहुँच रही है। इसके बाद में हो सकता है दो चार पांच हजार रुपये आपके और खर्च हो, तो ये खर्चा एक लाख बीस हजार के आसपास आप ऑफलाइन कहीं से भी तैयारी करोगे तो काट पीट के आप मान सकते हो कि इतना खर्चा। मैं जोड़ते वक्त ज्यादा से ज्यादा जोड़ रहा हूं ताकि आपको ये पता रहे कि वास्तव में कितना खर्चा लगेगा। मैं कहता हूँ पांच दस बीस हजार रुपए लगेंगे, कोई बात नहीं बेटा कहीं से तैयारी करो, नहीं लगता है, क्योंकि जब घर से ले लेके आता है ना तो मम्मी और पापा अंदर ही अंदर वो यूं अपने आप को ऐसा महसूस करते हैं कि क्या करें, छोरे ने तो कहा था इतने ही लगेंगे लेकिन खर्चा तो इतना लग रहा है। अगर ऑफलाइन जाओगे तो लगभग इतना खर्चा बेटा आराम से बैठ जाता है। अब अगर आप हाथ से बना के खाते हो तो हाथ से बना के खाना खाते हो तो चालीस तो ये लगेंगे लगभग मान के चलो, और हाथ से बना के खाते हो तो इस खर्चे को आप लगभग आधा कर सकते हो, मतलब साठ हजार की जगह तीस से पैंतीस हजार रुपए कर सकते हो। तो इस केस में आपका खर्चा पड़ेगा लगभग सेवेंटी फाइव के के आसपास। तो पिछहत्तर हजार से लेके एक लाख बीस हजार रुपए तक का खर्चा आपका एक साल की तैयारी का पड़ेगा। सीयूईटी में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो लगभग ये मान के चलो कि आपको छत्तीस हजार प्लस रुपए आईसीआर की तरफ से मिलते हैं, तो एक लाख चौवालीस हजार रुपए यहाँ हो गए और एक लाख आपने बीस हजार खर्च किए। अब नुकसान क्या हुआ? फायदा ही हुआ, लेकिन नुकसान एक साल का हुआ। लेकिन ध्यान रखना, एक साल अगर आप तैयारी करके अच्छी जगह जाओ और एक साल डिग्री लेट लो, वो ज्यादा बढ़िया है, बजाय आप एक साल डिग्री लेकर बाद में आठ साल उसको हाथ में लेके घूमते रहो। इसलिए मैं आपको पर्सनल राय दूंगा कि आपको तैयारी करनी चाहिए। सर हम तैयारी कहाँ से करें? तो आप सब समझदार हैं, आप अपने स्तर पे हर जगह जांच करें कि कौन सा इंस्टीट्यूट ऐसा है जो लगातार बेस्ट रिजल्ट दे रहा है। टॉपर देना अलग बात है, आप टॉपर के हिसाब से किसी इंस्टीट्यूट को चूज नहीं करें। आप ये देखें, अरे कि सर आपके भी तो टॉपर आ रहे हैं लगातार, आप लगातार बोल रहे हो कि हमारे टॉपर आ रहे हैं, टॉपर आ रहे हैं, टॉपर आने से कोई इंस्टीट्यूट फेमस नहीं होता। हमें यह देखना होगा कि नॉर्मल से नॉर्मल बच्चा, सेकंड डिवीजन का बच्चा, थर्ड डिवीजन का बच्चा, या फिर ऐसा बच्चा जो बारहवीं में है और केवल और केवल एग्जाम की जो है एलिजिबिलिटी को जो है क्लियर कर रहा है, क्योंकि टेंथ में वो फोर्टी सेवन हो सकता है, ट्वेल्थ में आपके सिक्सटी वन हो सकते हैं। इस तरीके के बच्चे जो एवरेज क्लास के बच्चे हैं, जहां बेस सेग्रीगेशन नहीं हो, टॉपर्स को अलग निकाला जा रहा है और नॉर्मल बच्चे को अलग निकाला जा रहा है, वो नहीं हो, शुरू से लेके लास्ट तक एक ही बेंच में पढ़ाया जा रहा हो और लास्ट लास्ट बॉटम पे जो बच्चा, लास्ट लास्ट बेंच पे जो बच्चा बैठा है, वो बच्चा भी हमेशा ये महसूस करे कि मैं पढ़ूंगा और मेरा सिलेक्शन होगा। और इस भावनाओं के साथ में अगर किसी संस्थान ने एक सामान्य बच्चों को सैकड़ों की संख्या में अगर रिजल्ट दिया है, अगर कंटिन्यू बच्चा जो है पढ़ के वहां कामयाब हो रहा है नॉर्मल, तो ऐसे संस्थान को ही आपको प्रायोरिटी देनी चाहिए, आपको जांच करनी चाहिए। मैं ROYAL INSTITUTE के लिए कह सकता हूं कि टॉपर्स के साथ में हमने मैक्सिमम नॉर्मल से नॉर्मल बच्चों को 2011 से सिलेक्शन कराने का प्रयास किया है और उसी की बदौलत आज इतना प्यार हमें स्टूडेंट और पेरेंट्स से मिल रहा है। अभी मेरे पास एक गुड़िया आई जिसके टेंथ क्लास के अंदर जो है फिफ्टी एट परसेंट थे और नाइन्टी वन परसेंट उस बच्ची के ट्वेल्थ में आए हैं और अराउंड 400 के पास उस बच्ची के जो है सीयूटी का स्कोर हो रहा है। ये बहुत बड़ी बात है, ये छोटी बात नहीं है। इस तरीके से सैकड़ों बच्चे हैं और मैं आपको बता देता हूँ ट्वेल्थ के साथ में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो 500 प्लस का स्कोर जो है सीयूटी में अराउंड कर रहे हैं, साढ़े चार सौ प्लस लाइन लगी हुई है बारहवीं के साथ के बच्चों की। इसके अलावा बारहवीं का बच्चा 90 परसेंट से ऊपर लेके आ रहा है। तो जब आपने बारहवीं कर ली, आपके नॉर्मल परसेंटेज है और जब आपके पास काम केवल एक ही है कि सर मुझे जो है सीयूटी क्रैक करना है, मुझे जेईटी क्रैक करना है, तो मुझे लगता है इम्पॉसिबल नहीं है। यदि आपके, मैं यहाँ पर बताना भी चाहूंगा, यदि आपके टेंथ क्लास के अंदर, टेंथ में नहीं सॉरी ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ में 95 परसेंट से ऊपर आए हैं तो इंस्टीट्यूट की तरफ से बिल्कुल फ्री आपको पूरी साल पढ़ाया जाएगा ऑफलाइन। अगर आपके 90 परसेंट से ऊपर आए हैं तो इंस्टीट्यूट की तरफ से हाफ फीस के अंदर आपको पढ़ाया जाएगा। अगर आपके 85 परसेंट से ऊपर आए हैं तो आपको 15 परसेंट इंस्टीट्यूट की फीस में छूट दी जाएगी। 80 परसेंट से ऊपर अगर आपके आए तो 10 परसेंट छूट दी जाएगी और अगर आपके 75 परसेंट से ऊपर है तो आपको हमारी जो फीस है उसमें 5 परसेंट छूट दी जाएगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम हमारी तरफ से नॉर्मल से नॉर्मल फीस के अंदर जबरदस्त क्वालिटी देने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। अरे कि सर मेरे तो 65 है, इसके लिए बोलो, तो ऐसा बच्चा जिसके कम परसेंटेज है या ऐसा बच्चा जिसके 85 है लेकिन वो चाहता है कि मुझे और ज्यादा स्कॉलरशिप मिले, तो आपको उस केस में हमारा टेस्ट होने जा रहा है। पांच तारीख को स्कॉलरशिप टेस्ट हम ले रहे हैं, पांच इसी जून को 2024 को स्कॉलरशिप टेस्ट हम ले रहे हैं। इस स्कॉलरशिप टेस्ट में आप पार्टिसिपेट करके और इसमें भाग ले सकते हो और आप फ्री में भी कोर्स प्राप्त कर सकते हो या जो आपके परसेंटेज है उससे ज्यादा भी आप छूट ले सकते हो, लेकिन छूट आपको कोई एक मिलेगी, कोई एक डिस्काउंट मिलेगा। तो मुझे लगता है पांच तारीख को सबसे पहले आपको पेपर देना चाहिए। ऐसा बच्चा जिस बच्चे का मान लो आज के पेपर में 200 के आसपास स्कोर हो रहा है, ऐसा बच्चा बच्चा जिसका सीयूटी के अंदर मान लो 300 साढ़े तीन सौ के आसपास स्कोर हो रहा है, इन दोनों ही बच्चों को जो कॉलेज काउंसलिंग के बाद में मिलेगी वो आप ज्वाइन करोगे, ये जरूरी नहीं है क्योंकि वो आपको पसंद आए नहीं आए कुछ कह नहीं सकते। तो और इस पूरी प्रक्रिया में लगभग मान के चलो कि तीन महीने तक लगते हैं, तीन महीने तक लगते हैं। तो सर मैं तीन महीने क्या करूंगा? तो आपको तीन महीने वापस किसकी तैयारी करनी है? लॉन्ग ईयर की तैयारी करनी है। सर अगर मैं लॉन्ग ईयर की तैयारी करके अभी ऑफलाइन आ जाऊं या फिर ऑनलाइन ले लूं तो बाद में सर मेरी फीस का क्या होगा? अगर मेरे को काउंसलिंग में सरकारी कॉलेज मिल गई तो, तो आपको पूरी फीस ROYAL INSTITUTE के द्वारा रिफंड की जाएगी। यदि किसी बच्चे ने एडमिशन लॉन्ग ईयर में मान लो पांच तारीख को ले लिया और उसका एक महीने बाद में सरकारी कॉलेज मिल गई तो पूरी की पूरी फीस, चाहे आप ऑनलाइन एडमिशन लो या ऑफलाइन फीस, ऑफलाइन एडमिशन लो, पूरी फीस हमारे इंस्टीट्यूट के द्वारा आपको दोबारा दी जाएगी, मतलब पुनः रिटर्न लौटा दी जाएगी। तो आपकी फीस की टेंशन खत्म होगी। हमारे यहाँ से हम कंटिन्यू पढ़ाना चालू करेंगे ताकि हमें तीन महीने आप ज्यादा मिलो, और अगर यूनिवर्सिटी कॉलेज मिल गई तो आपको बधाई हो, अभी से आप जो है यूनिवर्सिटी कॉलेज ज्वाइन करो। इससे आप ये जो दो तीन महीने इनका यूज कर पाओगे, आप डाइवर्ट नहीं होगे, इससे आपको कहीं ज्यादा बेनिफिट होगे क्योंकि नुकसान आपको कुछ नहीं हो रहा। तो ये भी हम आपको एक ऑप्शन दे रहे हैं। इसके अलावा इलेवन ट्वेल्थ फाउंडेशन के बैच हमारे चालू हो चुके हैं। आपके आसपास में कोई भी बच्चा है तो आप उसको जरूर गाइड करें। पुनः मैं उन बच्चों को बताना चाहूंगा जिनका पेपर अपनी उम्मीद के अकॉर्डिंग नहीं गया, उनको निराश होने की जरूरत नहीं है। ईश्वर के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं। हो सकता है कुछ ईश्वर आपसे बेटर कराना चाहता हो, हो सकता है कुछ ऐसा कराना चाह रहे हो जो आज आप करते तो शायद धरती पे आपका उतना नाम नहीं होता जितना कि आप अब कर पाओगे। इसलिए आप अपनी मेहनत पे विश्वास रखें। अगर आपने मेहनत की है तो आप चिंतन करें और, और बेटर भी पॉजिटिव होके करने की सोचें। आपने ये पूरा वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you, thank you very much.